नमस्कार, मैं अभिषेक आनंद और आप देख रहे हैं news4nation। आमतौर पे बिजली बिल, बिजली मीटर, ये सब शब्दें सुन के आम लोगों को पसंद नहीं आता है, लेकिन अब जो आपका बिजली मीटर है वो कमाई का भी जरिया बन सकता है। कैसे, ये हम आपको बताने जा रहे हैं। बिजली सप्लाई कंपनी NBPDCL और SBPDCL ने राज्य के सभी जिलों में लोगों को स्मार्ट मीटर से सेवा दे रही है। स्मार्ट मीटर अब आपके लिए कमाई का जरिया बन सकता है। 3 महीने तक लगातार 2000 से अधिक बैलेंस रखने वाले उपभोक्ताओं को ब्याज मिलना शुरू हो गया है। अप्रैल से यह योजना शुरू हुई थी और 3 महीने बाद जुलाई में बिजली कंपनी ने साउथ Bihar के 1142 ग्रामीण उपभोक्ताओं को ब्याज के रूप में 2 लाख रुपए दिए। जल्द शहरी क्षेत्र के उपभोक्ताओं को भी इसका लाभ दिया जाएगा। दरअसल बिजली कंपनी ने स्मार्ट मीटर में बिजली खपत से 2000 रुपये अधिक बैलेंस रखने वालों को बैंक से अधिक ब्याज देने की योजना शुरू की है। उसमें लगातार 3 महीने, 6 महीने और उससे अधिक समय तक पैसा रखने पर अलग अलग दर से ब्याज की राशि मिलती है। बता दें कि ब्याज की राशि उपभोक्ताओं को मीटर में बैलेंस के रूप में मिलता है। बिजली कंपनी को यह योजना चलाने का मकसद है कि स्मार्ट मीटर वाले उपभोक्ताओं की बिजली बैलेंस होने से नहीं कटे और बैलेंस पर्याप्त रहने पर उसका उन्हें फायदा मिले। 7.25% तक की दर से ब्याज का लाभ ले सकेंगे उपभोक्ता। ब्याज वाली सुविधा स्मार्ट मीटर में बिजली खपत से 2000 रुपये अधिक बैलेंस 3 महीने तक लगातार रखने पर मिलेगा। 3 महीने तक बैलेंस रखने पर 6.75%, 3 महीने से लेकर 6 महीने की अवधि में 7% और 6 महीने से अधिक की अवधि में 7.25% की दर से ब्याज दिए जाएंगे। उपभोक्ताओं को यह राशि बैंक से कई गुना ज़्यादा मिलेगी। वैसे स्मार्ट मीटर वाले उपभोक्ता जो अपने बिजली खपत से 2000 रुपये अधिक बैलेंस 3 महीने तक रखेंगे, उन्हें बैंक से ज़्यादा ब्याज दिया जा रहा है। 6.75 से 7.25% की दर से ब्याज दिया जा रहा है। जुलाई महीने से 1142 उपभोक्ताओं को इसका लाभ मिल चुका है। आपने सुना किस तरह से अब आपका जो बिजली मीटर है, जिससे आपका महीने का कितना बिजली बिल हुआ है वो आता था, अब वही आपके कमाई का जरिया बनने जा रहा है। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। और भी खबरों के लिए जुड़े रहिएगा news4nation के साथ।